जय श्री राम दोस्तों, मैं शशि आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने किचन में, यानी YouTube channel Shashi's Tadka kitchen में। आज मैं बहुत ही बढ़िया लड्डू की रेसिपी लेके आई हूँ। ये लड्डू इतनी ताकतवर है कि एक लड्डू अगर आपने खा लिया तो आपके सौ से भी ज़्यादा बीमारियाँ दूर हो जाएँगी। चाहे वो डिलीवरी के बाद की प्रॉब्लम हो या कमर दर्द की प्रॉब्लम हो, नसों की प्रॉब्लम हो, हार्ट की प्रॉब्लम हो, ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम हो या फिर कैंसर जैसे भयंकर बीमारी की प्रॉब्लम हो, सभी बीमारियों में रामबाण का काम करता है। बच्चे बड़े सभी के लिए ये बहुत फ़ायदेमंद होता है, ख़ास तौर से लेडीज़ के लिए तो ये बहुत ही बेहतर होता है। ठंड के सीज़न के लिए तो ये हमारे लिए रामबाण है। हज़ारों लाखों और ओमेगा फैटी थ्री से भरपूर जीवनदायिनी है ये लड्डू। तो चलिए फिर अलसी के लड्डू हम बनाना शुरू करते हैं। मैं इस लड्डू को बिल्कुल देसी तरीके से बनाऊंगी, यानी गांव में जैसे मेरी दादी चाची लोग बनाती थी वैसे ही मैंने देखा है और वैसे ही मैं बनाऊंगी। तो मैं यहाँ पर तीसी को नाप करके आप सबको दिखा दे रही हूँ कि मैंने कितना लिया है। वैसे तो मैंने इसको एक पैकेट लिया है, यानी छोटा वाला जो पैकेट आता है वही एक पैकेट लिया है तीसी। अच्छे से इसको एक बार चेक कर लीजिएगा, इसमें कंकड़ वगैरह तो नहीं है, अच्छे से साफ़ कर लीजिएगा, उसके बाद लीजिएगा। तो तीसी देखिए यहाँ पर सवा कटोरी है, इस कटोरी का सवा कटोरी यानी सवा कप आप मान के चलिए, क्योंकि ये कटोरी एक कप के नाप के बराबर ही है। इसमें मैं आटा भी मिलाऊंगी भून करके, तो वन थर्ड कप मैंने आटा भी लिया है। पहले के समय में जब भी कमर का दर्द होता था, जोड़ों का दर्द होता था या कोई शारीरिक प्रॉब्लम होती थी तो तीसी को भून करके ऐसे ही चबा करके खाया जाता था, या फिर उसको पराठे में भर करके गुड़ के साथ खाया जाता था, या फिर इसकी लड्डू बना करके खाया जाता था। डिलीवरी के बाद तो ये लड्डू ज़रूर बनाया जाता था और उस लेडीज़ को खाने के लिए दिया जाता था। और मेरे यहाँ गांव साइड में पहले बहुत ज़्यादा मात्रा में बोया जाता था, पर अब इसकी जगह पर मिर्च की खेती बहुत ज़्यादा <laughs> मात्रा में होने लगी है, तो ये पुरानी चीज़ें हमारे छूटते जा रहे हैं। देखिए सामग्री मैंने और क्या लिया है, गुड़ लिया है मीठे के लिए, और एक चम्मच मैंने लिया है पोस्ता दाना, और थोड़ा सा नारियल ग्रेट करके लिया है, काजू लिया है, बादाम लिया है और किशमिश लिया है। और यहाँ पर दो चम्मच के जितना मैंने गोंद लिया है और थोड़ा सा मखाना लिया है। तो ड्राई फ्रूट की क्वांटिटी कम या ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा। मैंने दो दो तीन तीन चम्मच इसी हिसाब से लिया है। गुड़ यहाँ पर डेढ़ सौ ग्राम होगा, तकरीबन डेढ़ सौ ग्राम गुड़ को तोड़ करके लिया है। और इसमें वन फोर्थ कप के जितना घी भी लगेगा। मैं यहाँ पर घी निकालना भूल गई थी, यानी दिखाना मैं भूल गई थी, तो घी वन फोर्थ कप के जितना ही लगेगा, क्योंकि तीसी में एक अपना ही ऑयल होता है जिसकी वजह से लड्डू आसानी से बन जाते हैं।
सबसे पहले गैस पर कढ़ाई रखना है और मीडियम फ्लेम पर इसको हमें अच्छे से भूनना है जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाता है और इसमें से चट-चट की आवाज़ नहीं आती है, ये तीसी फूल नहीं जाते हैं, तब तक हमें भूनना है। तो देखिए तीसी खूब अच्छे से मैंने तकरीबन छः से सात मिनट के लिए अच्छे से सुनहरा होने तक भून लिया है। तीसी बिल्कुल कच्चा नहीं होना चाहिए, वरना लड्डू में वो टेस्ट नहीं आएगा। तो उसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक भून लीजिएगा, चेक कर लीजिएगा, तभी आप इसको निकालिएगा। तो तीसी भून गई है तो उसे थाली में मैंने निकाल दिया है अलग से। अब देखिए कढ़ाई में मैंने दो चम्मच घी का यूज किया है। सबसे पहले मैं गोंद फ्राई करूँगी। तो दो चम्मच घी में ये गोंद जो मैंने लिया था दो चम्मच, वो फ्राई हो जाएगा। अच्छे से गोंद को भून लीजिएगा। जब लगे कि गोंद अच्छे से फूल गई है और सभी गोंद अच्छे से फूल गए हैं, तब आप इसको बाहर निकाल लीजिए। कढ़ाई गरम है तो इसी कढ़ाई में बादाम और काजू को डाल करके पहले मैं भून लूँगी। तो कुछ सेकंड के लिए मैंने इसे भूना है। उसके बाद मैं एक चम्मच इसमें खाने वाले चम्मच का ही यूज कर रही हूँ। मैं बार-बार आप सबको दिखा रही हूँ घी कितना लग रहा है। तो देखिए ये तीसरा चम्मच है और ये एक चम्मच घी डालने के बाद मखानों को भी डाल करके साथ में भून लेना है। घी डाल देंगे तो मखाने अच्छे से क्रिस्पी हो जाएंगे। देखिए इस तरीके से तोड़ लीजिए। जब ये क्रिस्पी हो जाए तब समझिए मखाने भी भून गए हैं। और इसी के साथ मैंने कुछ सेकंड के लिए पोस्ता दाना को भी डाल करके भून लिया है। पोस्ता दाना जल्दी ये सिक जाता है तो इसे ज़्यादा देर तक भूनने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा भून लेंगे कुछ सेकंड के लिए या फिर एक मिनट के लिए, इससे ज़्यादा पोस्ता दाना को मत भूनिएगा। तो काजू, मखाना और बादाम, पोस्ता दाना ये तीनों मैंने भून लिया है एक साथ। उसके बाद देखिए अब इसी कढ़ाई में पोस्ता दाना कुछ लगा हुआ है तो मैं थोड़ी देर के लिए जो नारियल ग्रेट करके लिया था उसे भून लूँगी। इसके साथ ही ये पोस्ता दाना जो भी कढ़ाई में लगा हुआ है वो निकल आएगा। तो नारियल को बिना घी डाले ही ऐसे ही ड्राई मैंने भून लिया है, क्योंकि इसमें ऑयल होता है, ये आसानी से भून जाता है। जब किशमिश किशमिश भूनने के लिए मैंने आधा चम्मच घी का और इस्तेमाल किया है। तो किशमिश भून गई है, इसको भी मैंने फूलने तक भून लिया है, बाहर निकाल लिया है। और इसी में थोड़ा बहुत घी लगा हुआ है तो ड्राई ही ऐसे आटे को हम पहले भून लेंगे। तो पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर आटे को भी भून लिया है। इस तरीके से देखिए कलर चेंज हो गया है आटे का, आटा भी भून गया है अच्छे से। तो सभी चीज़ों को लो फ्लेम पर ही आराम से हमें भूनना होता है, जल्दबाजी मत करिएगा। अच्छे से सभी चीज़ों को लो फ्लेम पर या मीडियम फ्लेम पर ही भूनिएगा। सभी चीज़ें ड्राई फ्रूट वगैरह मेरे भून गए हैं। चलिए अब हमें ग्राइंड करना है इन सभी चीज़ों को, तो ठंडे भी हो गए हैं। अब इन सभी चीज़ों को हम ग्राइंड कर लेंगे।
और गोंद को इस तरीके से आप तोड़ भी सकते हैं और ग्राइंड भी कर सकते हैं। अब देखिए मैं बाकी के घी कितना यूज कर रही हूँ। खाने वाले चम्मच का ही तीन चम्मच मैंने भर भर करके घी डाल दिया है। कढ़ाई में आटा भुना था तो कढ़ाई गरम ही है और पोंछ करके अच्छे से कढ़ाई को लिया है। घी डालने के बाद गुड़ मैंने डाल दिया है, जो मीठे के लिए मैंने गुड़ लिया था। गुड़ को डालने के बाद इसे अब हमें दो चम्मच पानी डाल करके पिघलाना है। बस इसको पिघलाना है, तार वगैरह कुछ भी नहीं बनाना है, इसको आराम से बस पिघलाना है। ये जैसे ही पिघल जाएगा गैस का फ्लेम हमें बंद कर देना है। यहाँ पर चाशनी वगैरह कुछ भी नहीं बनाना है, ध्यान रखिएगा, बस इसको हमें पिघलाना है। जब तक गुड़ पिघल रहा है यहाँ पर तब तक हम बाकी और चीज़ें ग्राइंड कर लेते हैं। तो जैसे कि देखिए यहाँ पर अलसी ठंडी हो गई है तो इसे भी ग्राइंडर जार में डाल करके इसका हमें दरदरा सा पाउडर बना लेना है। यहाँ पर मैं एक बात आप सबको बता दे रही हूँ, क्योंकि बाकी चीज़ें मुझे बाद में ग्राइंड करनी पड़ी, क्योंकि मैंने घी का कम से कम यूज किया था, जिसकी वजह से मुझे इसको थोड़ा सा और पाउडर फॉर्म में ले आना पड़ा। अगर इसमें आप और घी का यूज करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, उससे लड्डू आसानी से बंध जाएगी। पर अगर इसको आप तीसी के ऑयल में या कम घी में ही बनाना चाहते हैं तो तीसी को खूब एकदम पाउडर फॉर्म में ले आइएगा, यानी खूब अच्छे से पीस लीजिएगा, जिसकी वजह से तीसी की जो ऑयल है वो रिलीज हो जाएगी और लड्डू आपके कम घी में बन करके तैयार हो जाएगी। तो अगर आप घी का यूज नहीं करना चाहते हैं तो तीसी को बिल्कुल एकदम पाउडर फॉर्म में ले आइएगा, जिसके वजह से लड्डू बांधने में आसानी हो। बाद में मुझे तीसी को मिक्स करने के बाद, यानी सभी चीज़ों को मिक्स कर लिया तो लड्डू बनने में थोड़ा सा दिक्कत आ रहा था, तो थोड़ा सा ग्राइंडर जार में डाल करके मैंने और ग्राइंड कर लिया। अब इसमें एक बड़ा चम्मच सौंठ भी मैंने डाल करके मिक्स किया है। उसके बाद जैसे ही गुड़ पिघल गया है तो गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया था और गरम के गरम ही इसमें डाल देना है और अच्छे से सभी चीज़ों को फिर से मिक्स कर लेना है। देखिए गरम ही मैंने मिक्स कर लिया है। इसके लड्डू अब हमें गरम गरम ही बांध लेने हैं यहाँ पर, तो छोड़ना नहीं है बिल्कुल भी, इसके लड्डू बांध लेने हैं। अगर इसमें आप तीखुर ऐड करना चाहते हैं या फिर पीपली का पाउडर यूज करना चाहते हैं तो वो भी इसमें डाल सकते हैं, क्योंकि गांव में हमारे यहाँ तीखुर भी इसमें डालते हैं। कहने का मतलब कि तीखुर और सोंठ इन सब का ज़्यादा मात्रा में यूज होता है हमारे यहाँ। अगर ये लड्डू सबके खाने के लिए बना रहे हैं सर्दियों में तो आप इसमें डाल सकते हैं। गर्मियों में अगर सबके खाने के लिए ये लड्डू बना रहे हैं तो ये सब चीज़ें आपको डालने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ अलसी के ड्राई फ्रूट के साथ ही आप बना सकते हैं ये लड्डू। तो लीजिए, सर्दियों में बनने वाले अलसी के लड्डू बनकर के तैयार हैं। ओमेगा फैटी थ्री से भरपूर ये लड्डू सौ से भी ज़्यादा बीमारियों को दूर करने वाली है। आप बच्चे बड़े सभी को ये लड्डू सुबह के टाइम एक गिलास गर्म दूध के साथ या फिर रात को सोने से पहले गर्म दूध के साथ या फिर सुबह के टाइम रोज़ाना बिना दूध के भी इसको खाया जा सकता है। ये आप सोच भी नहीं सकते हैं कि ये कितना फ़ायदेमंद है। ओमेगा फैटी से भरपूर लाखों गुणों में है ये एक लड्डू। बच्चे बड़े सभी के लिए है जीवनदायिनी ये लड्डू। इस सर्दी में तो ये लड्डू ज़रूर बनाइएगा। फिर मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए जय श्री राम।